नमस्कार, मैं Saurabh Mishra स्वागत करता हूं आप लोग का अपने यूट्यूब चैनल E Gurukul में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप लोगों से बात करूंगा IGNOU के February 2021 में होने वाले टर्म एंड एग्जामिनेशंस के बारे में। IGNOU ने अपनी फाइनल डेट शीट रिलीज़ कर दी गई है। 28 दिसंबर को ये फाइनल डेट शीट रिलीज़ हुई है। ये डेट शीट मैंने अपने सभी व्हाट्सएप ग्रुप्स में पोस्ट कर दी गई है। मेरे टेलीग्राम चैनल पे ये डेट शीट आपको अवेलेबल हो जाएगी। अगर आपने ये डाउनलोड नहीं की अभी तक या नहीं देखी है या अभी तक आपके पास ये फाइनल डेट शीट नहीं पहुंची है तो आप प्लीज़ मेरे व्हाट्सएप ग्रुप्स में जो लोग स्टूडेंट्स कनेक्टेड हैं वहाँ से देख सकते हैं। मेरे टेलीग्राम चैनल पे आपको ये डेट शीट मिल जाएगी। लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप टेलीग्राम चैनल पे उस डेट शीट को ले सकते हैं या IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट पे भी आपको ये डेट शीट अवेलेबल मिल जाएगी, आप वहाँ से जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें जो डाउट में थी उनको IGNOU ने क्लियर किया है इस बार कि कौन कौन से पेपर्स कैसे होंगे। सबसे बड़ा जो क्वेश्चन था वो कि पेपर्स ऑब्जेक्टिव नेचर्स के होंगे या डिस्क्रिप्टिव नेचर्स के होंगे। तो अगर मैं लाइब्रेरी साइंस के सब्जेक्ट की बात करूं जिसमें मैं BLIS के बारे में बात कर रहा हूं, तो वो पेपर इस बार जो February में पेपर हो रहे हैं वो डिस्क्रिप्टिव मोड में होने वाले हैं। डिस्क्रिप्टिव मोड मतलब आपको लॉन्ग आंसर्स लिखने पड़ेंगे, ठीक है, आपको आंसर राइटिंग करनी पड़ेगी। जैसे सितंबर में पेपर हुआ था जिसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आए थे, OMR sheets मिली थी आप लोग को और सर्कल करने थे, वो फॉर्मेट इस बार एप्लीकेबल नहीं है। मतलब February में जो एग्जाम हो रहे हैं उसमें इस बार OMR sheet नहीं मिलेगी, आपको सर्कल नहीं करना पड़ेगा, पूरा डिस्क्रिप्टिव आंसर लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये बहुत सारे स्टूडेंट्स का क्वेश्चन था, बहुत बार ये मेरे से मैसेजेस करके कॉल करके स्टूडेंट्स पूछ रहे थे, तो इसके लिए मैंने ये वीडियो रिलीज़ की है कि आप लोग प्लीज़ इस बात को अभी बहुत अच्छे से सेट कर लीजिए अपने माइंड में कि आपके February में जो एग्जाम्स होने वाले हैं वो डिस्क्रिप्टिव मोड में होंगे। आपको डिस्क्रिप्टिव मोड में पढ़ाई करनी पड़ेगी, आपको आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी आपके अपने February एग्जाम्स के लिए। एग्जाम सेंटर्स आप लोगों ने जो एग्जाम फॉर्म भरे होंगे, मोस्ट प्रोबेबली है कि आपको एग्जाम सेंटर वहीं पे दिया जाएगा, बट IGNOU की तरफ से ये भी नीचे एक मेंशन है इंस्ट्रक्शंस में कि मोस्ट प्रोबेबली आपको एग्जाम दिया जाएगा, बट ड्यू टू अगर पेंडेमिक कोई प्रॉब्लम आती है किसी भी रीज़न में तो आपको जो नियर बाई सेंटर्स होंगे वहाँ पे आपको आपका एग्जाम सेंटर अलॉट करने की कोशिश की जाएगी। थर्टी फर्स्ट दिसंबर जो असाइनमेंट सबमिट करने की लास्ट डेट है, एग्जाम फॉर्म भरने की लास्ट डेट है। अगर कोई स्टूडेंट्स बच गया हो जिन्होंने अभी तक एग्जाम फॉर्म नहीं फाइनल किया हो, अपना एग्जाम फॉर्म नहीं भरा हो जो February में एग्जाम्स हैं, या फिर अपने असाइनमेंट्स नहीं सबमिट किए हैं अभी तक, उनके पास एक लास्ट मौका है थर्टी फर्स्ट दिसंबर। थर्टी फर्स्ट दिसंबर से पहले अगर कोई मेरी वीडियो देख रहा है तो प्लीज़ अगर आपके एग्ज़ाम्स फॉर्म बचे हुए हैं फिल करने के या आपके असाइनमेंट्स बचे हुए हैं तो प्लीज़ आप लोग अपने कंप्लीट कर लीजिए। वो चीज़ें जब तक आपकी कंप्लीट नहीं रहेगी तब तक आपका फाइनल एग्ज़ाम या एडमिट कार्ड आपको नहीं मिलेगा। एडमिट कार्ड के बारे में IGNOU ने जैसे बताया है कि आपको वन वीक पहले या फिर ऑलमोस्ट टेन डेज़ पहले आपको आपके एडमिट कार्ड्स मिल जाएंगे। वेबसाइट पे आपको अपने उनके एडमिट कार्ड्स रिलीज़ हो जाएंगे। मतलब अगर आपके एट्थ February से एग्ज़ाम है तो आप मान लीजिएगा लास्ट Last last week of January या फर्स्ट वीक ऑफ February में आपको आपके एडमिट कार्ड्स मिल जाएंगे, तो आप उसकी टेंशन मत लीजिएगा एडमिट कार्ड का। इस समय जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपकी ये चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं कि अब आपका एग्जाम डिस्क्रिप्टिव मोड में हो रहा है, ऑब्जेक्टिव नेचर का नहीं आएंगे क्वेश्चंस। तो ओ एम आर शीट्स में या जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस थे उनकी जो प्रॉब्लम्स थी वो अभी आप लोग थोड़ा सा छोड़ दीजिए, डिस्क्रिप्टिव मोड में पढ़ाई कीजिए। IGNOU का स्टडी मटेरियल जो आपके पास अवेलेबल है, बहुत अच्छा स्टडी मटेरियल है, आप लोग उनसे पढ़ाई करना स्टार्ट कर दीजिए। मेरी कुछ वीडियोस पहले से ही यूट्यूब चैनल्स पे अपलोडेड है, 221, 222 और 223 की ऑलमोस्ट सभी वीडियोस अभी कुछ बच गई हैं, तो मैं वो आगे भी आपके एग्जाम से पहले सब कुछ सारा स्टडी मटेरियल का कंटेंट जो भी है अवेलेबल है, मैं उसको डिस्क्रिप्टिव मोड में किस तरह से आपको पढ़ना है वो सारी वीडियोस मैं रिलीज़ कर दूंगा अपने चैनल पे, वहाँ पे आप देख सकते हैं। और भी कोई प्रॉब्लम्स है, और भी कोई क्वेरीज हैं, और भी कोई डाउट्स हैं अगर आपको लेकर एग्ज़ाम्स को लेकर कि एग्ज़ाम्स कैसे करना है, किस कौन कौन सी प्रॉब्लम्स आपको फेस करनी है एग्ज़ाम्स को लेकर, वो भी अगर कोई प्रॉब्लम्स है आपको तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में सॉरी, आप अपने प्रॉब्लम्स लिखिए, मैं आपको ज़रूर उसके रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। और भी अगर कोई डाउट्स हैं तो आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल्स पे जाइए, और भी जो पिछले के सिलेबस में जितने भी आपको चैप्टर्स अवेलेबल हैं वो सारे मैंने कवर कर लिए हैं, वहाँ से आप इसको डिस्क्रिप्टिव मोड में पढ़ सकते हैं। बाकी जो रिमेनिंग वीडियोस हैं मैं आपके आप एग्जाम से पहले सारी आ, आ, कोशिश करूँगा जल्दी से जल्दी जितनी भी हो सकें वो कंप्लीट कर लूँ। वीडियोस बनाने का जो आ, वो था स्टार्टिंग की थी मैंने, वो थोड़ा सा ब्रेक हुआ था, बट अभी ये कंटिन्यूटी फिर से स्टार्ट हो जाएगी और आपको आपके February वाले एग्जाम से पहले वो सारे वीडियोस जितने भी चैप्टर्स बचे हुए हैं, लेक्चर्स बचे हुए हैं, वो मैं सारे अपलोड कर दूंगा। ओके, तो एक छोटी सी वीडियो आपको एक अपडेट देने के लिए कि आपकी जो एग्जाम्स हैं, एग्जाम डेट शीट रिलीज़ हो गई है। जिन स्टूडेंट्स ने अपना अभी असाइनमेंट सबमिट नहीं किया, एग्जाम फॉर्म सबमिट नहीं किया, वो अपने फाइनल कर दें। और जो इंस्ट्रक्शंस आए हुए हैं IGNOU की उस पर डेट शीट में, वो आप प्लीज़ ज़रूर पढ़ें। दो शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम होने वाला है, मॉर्निंग शिफ्ट, आफ्टरनून शिफ्ट। जो BLIS एग्ज़ाम है वो इवनिंग शिफ्ट में इवनिंग शिफ्ट में किया जा रहा है, दो बजे से लेकर पाँच बजे तक। इस बात का आप ध्यान रखें। एग्ज़ाम सेंटर आपके आपको एडमिट कार्ड में मिल जाएंगे, वो चीज़ें को आप ध्यान रखिएगा। बाकी अगर कोई और क्वेरी हो तो प्लीज़ आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में पूछिए, मैं आपको उसका रिप्लाई करता हूँ। एक छोटी सी छोटी सी वीडियो, मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।